देश की राजधानी दिल्ली के ghazipur border पर पिछले 11 महीनों से 3 कृषि कानून बिल के खिलाफ अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठे किसानों ने एक तरफ अपने तंबू हटा दिए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब delhi police ने भी barricading हटाना शुरू कर दिए हैं। दरअसल पिछले 11 महीने से Delhi Meerut highway का रास्ता रुका हुआ था, जिसको लेकर हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किसानों को फटकार लगाई थी, जिसके बाद किसानों ने प्रदर्शन स्थल से अपने तंबू हटाना शुरू कर दिए थे। ऐसे में जब अब delhi police ने भी barricading हटाना शुरू कर दिया है, तो भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता rakesh tikait ने कहा कि किसानों की लड़ाई कभी रास्ते को लेकर थी ही नहीं, वो तो सरकार द्वारा पारित किए गए 3 कृषि कानून बिल का विरोध कर रहे हैं। इसके साथ ही rakesh tikait ने कहा कि सरकार अगर किसानों की मांग अभी भी नहीं मानेगी तो वो पार्लियामेंट का घेराव करेंगे और पार्लियामेंट में ही फसल काटेंगे। इन सब के बीच कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने भी ट्वीट करते हुए बीजेपी सरकार पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि अभी तो सिर्फ दिखावटी barricading हटी है, जल्द ही 3 कृषि विरोधी कानून भी हट जाएंगे। बहरहाल पुलिस द्वारा हटाई जा रही barricading को लेकर एक बार फिर ghazipur border पर हलचल तेज हो चुकी है। एक तरफ पुलिस barricading हटा रही है तो दूसरी तरफ किसान पार्लियामेंट का घेराव करने की तैयारी कर रहे हैं।
दिल्ली में तो पार्लियामेंट पे चलेंगे और कहाँ जाएंगे, जिसने कानून बना उसी के घर के बाहर।
तो अचानक
हमने तो रास्ता रोकी नहीं, क्या मतलब दिल्ली जाना।